मुंबई को सपोर्ट करने के लिए वानखेड़े स्टेडियम में पहुंचा था पूरा बॉलीवुड। मजबूरन करने लगा धोनी को सपोर्ट। 500 के स्ट्राइक रेट से धोनी ने उड़ाया बल्ला तो गर्दा हो गया हार्दिक पांड्या। मैदान से आने लगी आवाज, माही मार रहा है। टेंशन में आ गई थी रितिका सजदे, सर पकड़कर बैठ गई थी बेबो। धोनी के हेलीकॉप्टर शॉट पर दीवानी हो गई सारा तेंदुलकर। मजबूरन ताली बजाने लगे अभिषेक बच्चन। मुंबई का सपोर्ट करने आए जॉन अब्राहम भी धोनी के फैन हो गए। बयालीस साल की उम्र में अठारह साल वाला जोश देखकर हक्का बक्का रह गए लोग। बेकार हो गई रोहित शर्मा की शतकीय पारी। हार्दिक पांड्या पर फूट पड़ा आकाश अंबानी का गुस्सा। खुद को बड़ा गेंदबाज समझ रहे थे पांड्या, धोनी ने निकाल दी हेकड़ी। अब गलती से महेंद्र सिंह धोनी के सामने गेंदबाजी नहीं करेंगे हार्दिक। मुंबई की शर्मनाक हार। बयालीस साल की उम्र में 18 साल की युवाओं जैसा जोश, चीते की चाल, 500 का स्ट्राइक रेट, लगातार मैदान पर छक्कों की बारिश। मैदान के चारों तरफ से बस एक ही आवाज आ रही थी, माही मार रहा है। आज पूरा बॉलीवुड वानखेड़े के स्टेडियम में मौजूद था अपनी मुंबई की टीम को सपोर्ट करने के लिए। जब जब मुंबई विकेट ले रही थी तब तब बॉलीवुड की सबसे खूबसूरत हसीनाओं के ऊपर कैमरा फोकस हो जा रहा था और उनका रिएक्शन कैद हो रहा था। मुंबई के सारे फैंस जश्न मना रहे थे। तभी अचानक एंट्री होती है थाला की। जैसे ही माही ने पहला कदम मैदान में रखा, वैसे ही क्या चेन्नई सुपर किंग्स के फैन और क्या मुंबई इंडियंस के फैन, हर कोई माही माही चिल्लाने लगा। मैच ने आखिरी ओवर में ऐसा रुख पलटा कि हार्दिक पांड्या के होश उड़ गए। विकेट लेने के बाद खुद को बहुत बड़ा गेंदबाज समझने वाले हार्दिक पांड्या को महेंद्र सिंह धोनी ने इतना कूटा कि हार्दिक पांड्या मैदान पर बौखला गए। करीना कपूर खान जो हार्दिक के विकेट लेने पर फ्लाइंग किस दे रही थी, अचानक उनके चेहरे का रंग उतर गया। जॉन अब्राहम भी खुशी से उछल रहे थे, वो भी शांत होकर कुर्सी पर बैठ गए क्योंकि अब बारी थी माही के मारने की। महेंद्र सिंह धोनी ने लगातार पांड्या की गेंद पर छक्के जड़कर बता दिया कि माही के बाजुओं में अभी कितना दम बाकी है। मैच में क्या हुआ हम आपको विस्तार से बताएं, उससे पहले हम आपसे जानना चाहते हैं कि आज के मैच का सबसे बेस्ट टर्निंग पॉइंट क्या रहा, कमेंट करके हमें जरूर बताएं। फिर हम बताते हैं 60 सेकंड में मैच का पूरा हाईलाइट। बता दें कि वानखेड़े के मैदान पर रोहित शर्मा ने बल्ले से जमकर कोहराम मचाया। हिटमैन ने तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए जमकर चौके छक्कों की बरसात कर दी। रोहित शर्मा ने अपना अर्धशतक महज 30 गेंदों में ठोका। वहीं इकसठ गेंदों पर रोहित ने 12 साल बाद आईपीएल में शतक जमाया। हिटमैन ने अपनी इस पारी के दौरान कई बड़े रिकॉर्ड्स को चकनाचूर कर दिया। रोहित मुंबई की तरफ से बतौर ओपनर सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। हालांकि हिटमैन मुंबई को जीत नहीं दिला सके। 207 रन के स्कोर का पीछा करने उतरे मुंबई इंडियंस को रोहित शर्मा ने तूफानी शुरुआत दी। रोहित ने पहले विकेट के लिए ईशान किशन के साथ मिलकर 70 रन की पार्टनरशिप जमाई। ईशान के पवेलियन लौटने के बाद भी हिटमैन ने चौके छक्कों की बरसात जारी रखी। रोहित ने तिरसठ गेंदों पर 105 रन की यादगार पारी खेली। रोहित के बल्ले से आईपीएल में 12 साल शतक नहीं निकला। अपनी इस पारी के दौरान 11 चौके और 5 गगनचुंबी छक्के लगाए। रोहित शर्मा मुंबई इंडियंस की ओर से बतौर सलामी बल्लेबाज सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। रोहित ने इस मामले में सचिन तेंदुलकर को पीछे छोड़ दिया है। सचिन ने ओपनर के तौर पर मुंबई के लिए दो रन जोड़े थे। रोहित अब सचिन से भी आगे निकल गए। रोहित शर्मा ने अपनी पारी के दौरान 5 छक्के जमाए। इसके साथ ही टी ट्वेंटी क्रिकेट में रोहित ने 500 छक्के भी पूरे कर लिए। हिटमैन टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बन गए। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर विराट कोहली का नाम दर्ज है, जिन्होंने तीन छक्के जमाए। रोहित मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स की राइवलरी में सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। रोहित ने इस मामले में सुरेश रैना को पीछे छोड़ दिया। रोहित ने मैच में अपना बारहवां रन बनाने के साथ ही रैना को पीछे छोड़ दिया।